social news 9। वित्तीय संकट से जूझ रही एडटेक कंपनी BYJUS के फाउंडर बायजू रवींद्रन की नेटवर्थ शून्य हो गई है। एक साल पहले यानी 4 अप्रैल 2023 को उनकी नेटवर्थ 2.1 बिलियन डॉलर तब करीब 17,545 करोड़ रुपए थी। फोर्ब्स की बिलियनियर इंडेक्स 2024 में ये जानकारी सामने आई है। फोर्ब्स की रिपोर्ट में बताया गया है कि पिछले साल की लिस्ट से इस बार चार लोगों को बाहर किया गया है, उनमें रवींद्रन भी शामिल हैं। हाल ही में ब्लैकरॉक ने BYJUS की वैल्यूएशन घटाकर एक बिलियन डॉलर कर दी थी। 2022 में इसकी पीक वैल्यूएशन 22 बिलियन डॉलर थी। BYJUS की स्थापना 2011 में रवींद्रन ने की थी। उनकी पत्नी दिव्या उनके शुरुआती छात्रों में से एक हैं और बोर्ड में भी शामिल हैं। कंपनी अभी नकदी संकट से जूझ रही है। ऐसे में पिछले महीने BYJUS शेयरहोल्डर्स ने रवींद्रन को सीईओ पद से हटाने के लिए वोटिंग भी की थी। पांच बड़ी बातें जो BYJUS के साथ बीते दिनों हुई। BYJUS शेयरहोल्डर्स ने पिछले महीने रवींद्रन को सीईओ पद से हटाने और पत्नी दिव्या और भाई रिजू को भी हटाने के लिए वोटिंग की थी। दिसंबर महीने में बायजू रवींद्रन ने एम्प्लॉइज को सैलरी देने के लिए अपने घर के साथ साथ अपने फैमिली मेंबर्स का घर भी गिरवी रखा था। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने BYJUS के खिलाफ दिवालिया कार्रवाई शुरू की। BYJUS पर एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के पेमेंट में चूक का आरोप है। ईडी ने 9000 करोड़ से अधिक के फीमा उल्लंघन मामले में नोटिस भेजा। फॉरेन करेंसी फ्लो को लेकर 1999 में फीमा बना था। गुरुग्राम ऑफिस का रेंट पेमेंट न करने पर कर्मचारियों को प्रॉपर्टी मालिक ने बाहर कर दिया। उनके लैपटॉप जब्त कर लिए। चैनल सब्सक्राइब करें। नमस्कार, अपना ख्याल रखें।